इनका भी खाता इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक में है, उनके लिए एक बहुत बड़ा बैड अपडेट बैंक के माध्यम से आ चुका है, जो कि इस प्रकार है। देखिए, आपके IPPB अकाउंट से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस प्राप्त हो रहा होगा, जिसका मतलब यह है कि आपके अकाउंट से पच्चीस रुपया काट लिया गया है। और डाउन साइड ये भी बताया जा रहा है कि आपके अकाउंट पे एक नया चार्ज इंक्लूड कर दिया गया है, जो कि virtual debit card AMC। तो सबसे पहले यह समझेंगे कि virtual debit card AMC किस प्रकार का चार्ज है और इस चार्ज से किस किस अकाउंट होल्डर को सामना करना पड़ेगा। सो स्टार्ट करते हैं इस video को। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक अपने सभी कस्टमर्स को Virtual Debit Card का सुविधा प्रदान कराता है और इस Virtual Debit Card को मेंटेन करने के लिए आपको एक साल में एक बार annual maintenance charge देना पड़ेगा। तो ये जो चार्ज है वो आपके Virtual Debit Card का annual maintenance charge है, जो कि पच्चीस रुपया है। तो अब हम समझेंगे कि ये जो पच्चीस रुपया है क्या सभी अकाउंट होल्डर को देना पड़ेगा, चाहे फिर वो रेगुलर सेविंग अकाउंट होल्डर हो या फिर प्रीमियम सेविंग अकाउंट होल्डर हो। तो देखिए, अगर आपका IPPB में रेगुलर सेविंग अकाउंट है तब आपको अपने Virtual Debit Card के लिए एक annual maintenance charge देना पड़ेगा, जिसका अमाउंट है पच्चीस रुपया, जिसमें आपका जीएसटी इंक्लूडेड है। लेकिन अगर आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक में प्रीमियम सेविंग अकाउंट है तब आपको अपने Virtual Debit Card के लिए किसी भी प्रकार का annual maintenance charge नहीं देना पड़ेगा। तो अब आप इजीली समझ सकते हैं कि जिनका इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक में रेगुलर सेविंग अकाउंट है, केवल उन्हीं के अकाउंट से यह annual maintenance charge cut सकता है और उन्हीं के पास यह एसएमएस प्राप्त हुआ होगा कि उनके अकाउंट से पच्चीस रुपया कट गया है, Virtual Debit Card पर annual maintenance charge लगा हुआ है। और एट the end यह समझेंगे कि क्या हम इस virtual debit card maintenance charge को अपने रेगुलर सेविंग अकाउंट से बंद करा सकते हैं कि नहीं। तो अगर बात किया जाए कि आप अपने अकाउंट पे अगर Virtual Debit Card एक्टिव करा चुके हैं तब आपको अपने रेगुलर सेविंग अकाउंट पर यह जो Virtual Debit Card का annual maintenance charge है उसे देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप अपने रेगुलर सेविंग अकाउंट को अपग्रेड करा लेते हैं प्रीमियम सेविंग अकाउंट में, तो उस केस में आपको अपने Virtual Debit Card का कोई भी annual maintenance charge नहीं देना पड़ेगा। एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.